43 मिनट्स इतना टाइम लगा मुझे कोड करने में। और नेक्स्ट 10 मिनट्स में मैंने जो है अलग अलग टाइम फ्रेम्स पे 5000 से ऊपर ट्रेड्स पे बैक टेस्ट कर लिया। अगर आप इसे मैनुअली करना चाहें तो आपको बहुत सारे दिन लग जाएंगे। और believe me, it is quite fruitful for everyone to know coding. Coding जो है वो कोई भी बैकग्राउंड का बंदा कर सकता है, बट उसे पता नहीं होता, उसे लगता है शायद कंप्यूटर साइंस वाले ही कर सकते हैं। और कोडिंग इतनी ईजी बना दी गई है आज की डेट में, तो टेम्पलेट्स होते हैं, आपको कॉपी पेस्ट करने होते हैं। सो ये प्रोसीजर सबको नहीं पता होता, जिनको पता होता है मुझ जैसे लोग वो एल्गो ट्रेडर बन जाते हैं। तो अगर आपको भी एल्गो ट्रेडर बनना है, लाइफ आसान करनी है, टाइम कम देना है, फैमिली को टाइम देना है, इमोशनलेस ट्रेडिंग करनी है, तो आपको एल्गो ट्रेडर बनना चाहिए। दैट इज़ आत्मनिर्भर भारत। उस आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को हमने शुरू किया था पिछली वीडियो में। सो, ज़्यादा स्पैम नहीं दूंगा, दूंगा आपको मैं। आ, चलते हैं वीडियो की तरफ, क्योंकि हम traffic light strategy का बैक टेस्ट करेंगे। किसकी स्ट्रेटजी है ये आपको पता ही होगा, power of stocks की स्ट्रेटजी है, जो अभी प्रेजेंटली उन्होंने दिल्ली में जो है कंसर्ट हुआ था उसमें बताई थी। ये कंसर्ट जो है प्रकाश राज जो है वो शायद उनसे करा था। तो जो है इस स्ट्रेटजी का बैक टेस्ट मैं करूँगा आपके लिए, प्लस जो है इसके रूल्स बताएंगे। और is it profitable? Answer is yes and no. कई जगह पर सेटिंग्स पर प्रॉफिटेबल है और कई जगह प्रॉफिटेबल नहीं है ये, तो हर जगह प्रॉफिटेबल नहीं होगा ये सेटअप, तो हम देखेंगे। प्लस इसका जो है जैसे मैं करते आया हूँ, मैं आपको Backtest Kit दूंगा, बट इस वीडियो में दूंगा, अगली वीडियो में दूंगा, और वो तभी मिलेगा जब आपको लाइक्स एंड कमेंट्स करने होंगे। तो फटाफट लाइक्स कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि व्यूज़ पता नहीं क्यों बहुत कम आते हैं। मेरा कंटेंट जो है सब लोग तारीफ़ करते हैं, अच्छा है। शायद मुझे लगता है कि यूट्यूब पे व्यूज़ कम ही आते होंगे, लोग शायद बॉट से व्यूज़ कराते होंगे, लाइक्स कमेंट्स करते होंगे। आ, मुझे समझ नहीं आ रहा है क्यों नहीं व्यूज़ आ रहे। अगर आपको पता है कि मेरे कंटेंट में क्या कमी है, आप बिल्कुल बताएं, ओपन फीडबैक दीजिए, मैं एक्सेप्ट करूँगा उसे हाथ जोड़ के। So this is the back test of power of stocks traffic lights, और हम जो है आपके रिक्वेस्ट पे ही काम करते हैं। तो अगर आपको नेक्स्ट स्ट्रेटजी जो है बैक टेस्ट करनी है, उसके लिए आप जो है कमेंट्स में लिखिएगा। So let us go to the video and let us see इसके रिजल्ट्स कैसे आ रहे हैं। सो रूल्स ऑफ स्ट्रेटजी क्या है? ऑब्वियसली बहुत ईजी रूल्स हैं। आपको क्या करना है, पेयर ऑफ traffic light ढूंढना है, that means red and green candles का पेयर। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एग्जांपल में, एग्जांपल में क्या होगा, एक पेयर ढूंढेंगे हम, that is red and green candle. तो ये पेयर मिल गया, ठीक है, this is our setup, pretty easy. ये पेयर मिल गया, ये भी हमारा सेटअप है, प्रीटी ईजी। इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद जो है हम एंट्रीज लेंगे। कैसे एंट्रीज, प्रीटी ईजी है यहाँ पर। अगर हम जो है इसका हाई बना लें और इसका लो लो बना लें, ठीक है, अगर हाई ब्रेक करता है तो आप बाई करेंगे और अगर लो ब्रेक करता है तो आप शॉर्ट करेंगे। प्रीटी ईजी एंट्री रूल्स। इससे फिर से समझ लेते हैं। हायर हाई मार्क कर दिया दोनों में से और लोअर लो मार्क कर दिया दोनों में से। अगर हाई ब्रेक करता है तो एंट्री लॉन्ग, लो ब्रेक करता है तो एंट्री शॉर्ट, दैट्स इट, इतना ही है। देन स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस सर ने क्लियरली मेंशन किया। सर ने कहा कि अगर मैं लॉन्ग कर रहा हूँ, लेट से मैं बोलता हूँ कि मैं कि मैं यहाँ लॉन्ग कर रहा हूँ, ठीक है, तो स्टॉप लॉस कहाँ होगा, इस लाइन पे, राइट, लोअर लो पे, थोड़ा सा एक टिक नीचे रखा हुआ मैंने स्टॉप लॉस। सिमिलरली मैं यहाँ बाय कर रहा हूँ तो स्टॉप लॉस यहाँ होगा, प्रीटी ईजी। अगर मैं यहाँ शॉर्ट कर रहा हूँ तो स्टॉप लॉस ये वाली अपर लाइन होगी। तो शॉर्टिंग के लिए या फिर लॉन्ग के लिए स्टॉप लॉस तो आपको क्लियर ही है, बहुत ईजी है। देन एक रिस्क मैनेजमेंट के लिए सर ने बोला maximum three trades a day, इतना ही करना है, वो भी सेट किया है हमने। और अगर वन मिनट में हम बैक टेस्ट कर रहे हैं तो फर्स्ट कैंडल को नहीं लेना, फाइव मिनट्स में फर्स्ट कैंडल चलेगी, वन मिनट में नहीं चलेगी, राइट। और सर ने रिस्क रिवॉर्ड की बात नहीं करी, मतलब एग्जिट की बात नहीं करी। उन्होंने बोला कि इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड लोगो है ना, अच्छा चलेगा तो ही फ़ायदा मिलेगा। तो थोड़ा सा एक काम करेंगे, one point five two, two point five three पे बैक टेस्ट करके देखेंगे। सो चलते हैं बैक टेस्ट की तरफ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। बाय द वे, अगर आपको बैक टेस्टिंग रिपोर्ट पढ़ना नहीं आता है, कोई बड़ी बात नहीं, आप बिगनर हैं, आप सीखने के लिए आए हैं, हम सब सीखने के लिए आए हैं। तो आप पहले जो है इस लिंक से देखें Backtest Report पढ़ते कैसे हैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी जानना। आप ट्रेडर बन जाते हैं तो आपको कुछ terms C G R, draw down, ये सब कुछ कॉमन फैक्टर्स हैं जो आपको पता ही होना चाहिए। सो, इस वीडियो में बात करते हैं कि एक्चुअल में रिजल्ट्स कैसे आ रहे हैं। So let's go to the back test. So back testing से पहले ट्रेड दिखाता हूँ थोड़े एग्जाम्पल्स के लिए। जैसे आपका ये जो है ब्लू आपको क्रॉस दिख रहे होंगे, ये ब्लू क्रॉस जो है वो पेयर के लिए है। जैसे यहाँ पेयर प्लेयर मिला है, बट इस कैंडल ने ना ही हाई ब्रेक किया ना ही लो ब्रेक किया, और अगेन ये रेड का और ग्रीन का पेयर था तो यहाँ पे भी क्रॉस बन गया। अब इन दोनों पेयर का आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है लो दिख रहा है ब्रेक होता हुआ, ठीक है, तो लो ब्रेक हुआ है यहाँ पर। सो यहाँ लो ब्रेक हुआ है और यही शॉर्ट हुआ है, तो शॉर्ट एंट्री क्रिएट हो गई है, राइट। तो यहाँ अच्छा हमें प्रॉफिट मिला। हमारा रिस्क रिवॉर्ड हमने कितना रखा हुआ था मैं आपको दिखाता हूँ, सिर्फ एक ही सेटिंग है। हमारा रिस्क रिवॉर्ड जो है दैट इज 1.5 का, ठीक है, 1.5 के रिस्क रिवॉर्ड पे हम बात करेंगे सबसे पहले। और बैक टेस्टिंग प्रीटी ईजी होगा। आप फिर से देखेंगे यहाँ फिर से क्रॉस मिला है क्योंकि हमें पेयर मिला है, और पेयर पे मेरा लॉन्ग जो है एंट्री पे हमारा जो लॉन्ग एंट्री फिर से हो गई है, और ये भी प्रॉफिटेबल सिग्नल हुआ है, राइट, 1.5 पे प्रॉफिट पे। देन शॉर्ट हुआ एक, ये भी प्रॉफिटेबल चल रहा है, ठीक है। तो ट्रेड्स जो है सेटअप आपको क्लियर है। आई बिलीव दैट अगर आपको एग्जांपल क्लियर नहीं है तो आप उनकी वीडियो को देखिए, क्योंकि इस वीडियो को हम लंबा नहीं करेंगे। सो बैक टेस्टिंग की तरफ चलते हैं, क्योंकि हमें बैक टेस्टिंग लंबे टाइम फ्रेम के लिए करनी है। सबसे पहले हम वन मिनट से शुरू करते हैं। तो वन मिनट हम गए, ठीक है, हम स्टडी सिस्टम में गए, और स्टडी सिस्टम में क्या दिख रहा है हमको, हमको स्टडी सिस्टम में दिख रहा है कि इसकी परफॉर्मेंस पॉजिटिव आ रही है। It is quite fluctuating. One forty nine trades पे बैक टेस्ट कर पाए क्योंकि वन मिनट के चार्ट में डाटा कम होता है tradingview पे। बट क्या मैंने कमीशन ऑन रखी है?
एक बार चेक करते हैं कमीशंस जो है जो कि ब्रोकरेज जाती है। सर ने बोला था ब्रोकरेज कम होगी क्योंकि तीन ट्रेड कर रहे हैं हम, तो ब्रोकरेजेस हमने ज़ीरो रखी अभी और स्लिपेजेस भी नहीं रखी, कुछ ना कुछ स्लिपेजेस होंगी ऑब्वियसली अगर हम एक मिनट के टाइम फ्रेम कर रहे हैं। तो एक काम करते हैं, इसको चेंज कर लेते हैं। Let us do it one zero zero पर ट्रेड, राइट। परसेंटेज तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पर ऑर्डर कर देते हैं, ठीक है। सौ रुपये की एक सौ दस लगते हैं एक्चुअली, जीरो पर अगर बात करें तो वन टेन ले लेते हैं। और स्लिपेजेस पंद्रह पॉइंट ले लेते हैं, राइट। सो पंद्रह पॉइंट की स्लिपेजेस के साथ आपका 51.1% की जो है परसेंट प्रॉफिटेबिलिटी है। 182 ट्रेड्स हैं, 2.42 का प्रॉफिट फैक्टर है, मतलब प्रॉफिटेबिलिटी ना ही के बराबर है। ड्रॉडाउन भी 2.84 का है। सो स्कैल्पिंग के लिए स्ट्रेटजी तो मुझे लगता नहीं बनी हुई है। ये रिस्क रिवॉर्ड जो है कम रखा हुआ है, ठीक है। तो आप देखिएगा आप कितना आसान रहेगा। हम जो है देखेंगे किसको, इसको देखेंगे, ठीक है, प्रॉफिट को और ड्रॉडाउन को। मेरे दो चीज़ें यही हैं देखने वाली। तो हम एक काम करते हैं, हम जो है रिस्क रिवॉर्ड चेंज करते हैं। लेट अस इंक्रीज दिस, ठीक है। ये बैक टेस्ट हो रहा है, टू के रिस्क रिवॉर्ड पे काम नहीं कर रहा, माइनस वन पॉइंट सिक्स थ्री, ठीक है। ड्रॉडाउन आपका ज़्यादा है, तो रिस्क रिवॉर्ड वन टू पे काम नहीं कर रहा ये। Let us do one thing, आप नज़र रखिएगा टू पॉइंट फाइव पे काम क्या हो रहा है, टू पॉइंट फाइव पे minus five and six percent drawdown, right. Three पे minus six and eight point three, that means one minute के टाइम फ्रेम में थोड़ा बहुत पॉजिटिव दिख रहा है आपको, क्योंकि कमीशन स्लिपेजेस ने जान निकाल दी इसकी। अब बात करते हैं नेक्स्ट टाइम फ्रेम की, that is five minutes time frame, है ना। मुझे लगा था कि फाइव मिनट टाइम फ्रेम में अच्छा काम करेगी, तो देखते हैं फाइव मिनट्स में अच्छा काम कर रही कि नहीं कर रही। स्ट्रेटजी जो है फाइव मिनट्स में हम देखें, इट्स नेगेटिव, कंप्लीटली नेगेटिव। अभी पॉजिटिव रिजल्ट दिखाऊंगा आपको मैं। थ्री के रिवॉर्ड पे ज़्यादा देख रहे हैं, uh, मेरे ख्याल से इतना ट्रेंड मार्केट नहीं रहता हमेशा। तो 1.5 पे देखें तो 1.5 पे भी नेगेटिव चल रहा है, कोई फ़ायदा डिस्कस करने का नहीं है। टू पे, टू पे भी नेगेटिव है, राइट। 2.5 पे, 2.5 पे भी नेगेटिव है, थ्री पे नेगेटिव, राइट। मतलब हमें अभी तक फाइव मिनट्स में प्रॉफिटेबल सेटअप नहीं मिला है। प्रॉफिटेबिलिटी कहाँ दिख रही है उसको भी देख लेते हैं। फिफ्टीन मिनट्स ट्रेंड अगर पकड़ना है तो फिफ्टीन मिनट्स एक बेस्ट है। हाँ, मैं इंट्राडे बैक टेस्ट कर रहा हूँ, तो लास्ट हम फिफ्टीन फिफ्टीन पे एग्जिट कर ही दे रहे हैं किसी भी हालत में। तो अभी इंट्राडे बैक टेस्ट ही करूँगा मैं, इस वीडियो को लंबा नहीं करेंगे। हम जो है फिफ्टीन मिनट्स देखते हैं, तो फिफ्टीन मिनट्स में इसका रिजल्ट जो है थर्टी परसेंट का प्रॉफिट आ गया है। कितनी देर पे आपका जो है ड्रॉडाउन टेन इलेवन परसेंट है, ठीक है, बेरेबल है, है ना, क्योंकि हमने जो है वन पॉइंट ओ इसको चेंज कर देते हैं, ये बहुत ज़्यादा हो गया एक फ्यूचर के लिए वन फिफ्टी, राइट।
150 का प्रॉफिट फैक्टर होगा, क्योंकि पहले लॉस ही चल रहा था तो वो, वो एक्चुअल फिगर देखने का फ़ायदा नहीं था। 202 परसेंट की प्रॉफिटेबिलिटी दिख रही है, मतलब 202 परसेंट कमाया इसने, और हमारा जो है 44 परसेंट का ड्रॉडाउन है, 1.5 लाख का टोटल ड्रॉडाउन है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका कमीशन स्लिपेजेस हमने ले रखी हैं। तो 15 मिनट्स में काम कर रही है, इंट्राडे में कर रही है, एग्जिट आपको कर देना है। अगर आपको लेट्स से रिस्क रिवॉर्ड देख लेता हूँ एक बार मैं, रिस्क रिवॉर्ड थ्री पे, ठीक है, आपको इंट्राडे में एग्जिट कर देना है अगर आपका क्लोजिंग ऑफ ट्रेड नहीं हुआ है। थ्री की जगह पर हम टू पॉइंट फाइव करते हैं, क्या बेटर रिजल्ट्स हुए हैं? तो 2.5 पे भी आपका जो है कम हो गए हैं रिजल्ट्स। सिमिलरली टू पे देखें, टू पे one seventy six, forty three percent, right. One point five पे नाइन्टी वन परसेंट, तो ऑब्वियसली ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड लेना, थ्री पॉइंट फाइव करते हैं एक बार, तो ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड पे, थ्री के रिस्क रिवॉर्ड पे हमारा जो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है bank nifty में, ठीक है। सो पंद्रह मिनट में हमने जाना कि स्ट्रेटजी अच्छा काम कर रही है, बट इससे भी अच्छी सेटिंग हमें मिली, कहाँ मिली? थर्टी मिनट्स में। थर्टी मिनट्स में देखें इसको, थर्टी मिनट्स में इसने बहुत अच्छा ट्रेंड पकड़ा है, ठीक है। आप देखेंगे हमारा कमीशन स्लिपेजेस वही है, है ना। आप देखिए इसको, इसका प्रॉफिट फैक्टर थ्री रखा हुआ हमने, और वन पॉइंट फाइव लाख के कैपिटल, वन पॉइंट फाइव लाख के कैपिटल में लिया है हमने, और जो है टोटल ट्रेड्स हमने अरे पंद्रह सौ समथिंग हुआ है, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स ट्रेड्स पे हमने बैक टेस्ट किया है। इसका जो है सेवन जीरो वन परसेंट का नेट प्रॉफिट आया है। कमाल की स्ट्रेटजी निकली है तो, क्योंकि स्टार्टिंग में मुझे लगा था कि ये स्ट्रेटजी शायद काम नहीं करती होगी, मुझे लगता है कि उनके पास कोई कोडर है जो कि उनको बताता है कि काम कर रही नहीं कर रही। ड्रॉडाउन जो है वो फोर्टी नाइन परसेंट का है, ये थोड़ा ह्यूज है, तो रिस्क कम ले तो हमारा जो है शायद अच्छा प्रॉफिट निकले। थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम में इंट्राडे में जो अच्छा काम कर रही है, तो थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम लेके चलेंगे आपको तो प्रॉफिट अच्छा मिलेगा। उसके अलावा काम ना करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा, निफ्टी में बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा और स्टॉक्स में बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, लंबा नहीं करते। That's it everyone, take care, tata, bye bye, and do like and subscribe us. Please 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 comment करिए, और कमेंट करेंगे तो मैं आपको Backtest Kit फ्री में दूंगा इसकी, ताकि आप लाइव ट्रेड कर सकें मैनुअली, आपको एंट्री एग्जिट्स मिल सकें और आप इजीली जो है इसे स्कैन भी कर सकें, स्कैनर भी बना दूंगा आपके लिए। So that's it everyone, take care, tata and bye.